हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती है, तब जाकर होता है चमन में दीदावर पैदा। कैनवास, ब्रश और रंग, मेरी दुनिया मेरी पहचान। कलाकार कभी किसी चीज़ का मोहताज नहीं होता है। शख्सियत अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त लोक चित्रकार भूरी बाई के बारे में आज हम बात कर रहे हैं और आपको बताना चाहेंगे, अब तक किसी भी भील चित्रकार ने अपनी लोक परंपरा को इतना विशाल चित्र प्रदान नहीं किया था। आज पूरी दुनिया भूरी बाई को और उनकी कला को जानती है। उन्होंने जैसे जंगल, जीवन और जीव जंतु को देखा, उसे वैसे ही अपने कैनवास पर उकेरा। लोक चित्रकार भूरी बाई की कहानी साझा कर रही हैं शशि प्रभा तिवारी जी। चलते हैं उनकी इस ख़ास पेशकश की तरफ। मध्य प्रदेश की लोक चित्रकार भूरी बाई भील चित्रकारों में पहली कलाकार हैं जिन्होंने कैनवास और ब्रश थाम कर अपनी लोक परंपरा के आकाश को एक नया क्षितिज प्रदान किया। आदिवासी बहुल झाबुआ ज़िले की पिटोल गांव में जन्मी भूरी बाई बचपन में अपनी मां के साथ गोबर, मिट्टी, फूस से बनी दीवारों पर यूं ही आकृतियां बनाया करती थी। उनकी बचपन की यादों में पिता प्रिदया बेवरिया डांगड़े के नीचे बैठे हुक्का पीते थे और माँ लखुबाई आंगन में बुहारती और उसे लीपती पोतती थीं। उन्हीं यादों को उन्होंने पिछले जून महीने में उद्घाटित नए मध्य प्रदेश जनजातीय संग्रहालय में दीवारों पर अंकित किया। मध्य प्रदेश सरकार ने शिखर सम्मान, अहिल्या देवी सम्मान और दुर्गावती सम्मान से भूरी बाई को सम्मानित किया। बचपन में हवाई जहाज़ को आसमान में उड़ता देख एक सामान्य बच्ची की तरह वह भी उसमें बैठकर उड़ने का सपना देखती थी, लेकिन कौन जानता था कि उनका ये सपना एक दिन साकार होगा। भूरी बाई बताती हैं कि सत्तर अस्सी के दशक में सिर्फ मजदूरी करने के लिए अपने चाचा और बहन के साथ मैं भोपाल आ गई थी। गांव में खेती से गुजारा नहीं होता था। धीरे धीरे हम जंगल से सूखी लकड़ियाँ इकट्ठा करके ट्रेन द्वारा उन्हें बेचने जाया करते थे। यहाँ पर हम यहाँ पर वो पेंटिंग दिखा रहे हैं जिसे भूरी बाई ने बनाया है और उस पेंटिंग को पूरे विश्व में प्रसिद्धि मिली और भूरी बाई इस तरह सभी की प्रेरणा बन गई। ट्रेन से अणास से दाहोद बेचने जाते थे लकड़ियाँ। हम ग्यारह बजे साबरमती एक्सप्रेस पकड़ लेते थे, शाम को उसी ट्रेन से लौटते थे। इस तरह आमदनी तो बढ़ी पर मुसीबत कम होने का नाम नहीं ले रही थी। भूरी बाई बताती हैं, उन्हीं दिनों मेरे चाचा भोपाल जाकर मजदूरी कर रहे थे। उन्होंने बताया कि वहाँ छः रुपये रोज़ मिल जाते हैं, हमें जानकर अच्छा लगा। सो मैं और बड़ी बहन यहाँ आ गए। तब हम बड़े तालाब के किनारे झोपड़ियों में रहते थे। भोपाल के मानव संग्रहालय वन विहार भारत भवन के निर्माण का काम चल रहा था। मजदूरी अच्छी मिल जाती थी।
ऐसे मिली ज़िंदगी को नई दिशा। भारत भवन में ईंट ढोने का काम कर रही थी। वहीं बाबा जे स्वामीनाथन आकर बोले कि तुम में से कौन शादी ब्याह के चित्रों को बना सकता है। हिंदी आती नहीं थी। मेरे चचेरे भाई ने उनकी बातों को समझाया। मैं इसके लिए तैयार हो गई, पर मेरे सामने एक सवाल था कि फिर छः रुपये की मजदूरी नहीं मिलेगी। उन्होंने कहा कि दस रुपये देंगे। मैंने वहाँ बैठे बैठे कुछ चित्र ज़मीन पर बनाए। उन्हें मेरे बनाए वो चित्र पसंद आए। उन्होंने मुझसे कहा कि अब तुम यहीं काम करोगी, पर कैनवास, कागज़, ब्रश और रंगों से। पहली बार दस चित्रों के पंद्रह सौ रुपये दिए। मेरी कल्पना को नया आकाश मिला। मैंने जंगल, जीवन, जीव जंतु और अपने आसपास के वातावरण को जैसा देखा वैसा भीली चित्रकला के माध्यम से उकेरा। मेरे काम को सभी ने सराहा। इसी तरह धीरे धीरे मुझे पहचान मिलने लगी, अच्छा काम भी मिलने लगा। मेरे करियर को भोपाल के आदिवासी लोक कला परिषद के निदेशक कपिल तिवारी ने भी सराहा और उन्होंने मुझे यहाँ बतौर नौकरी दी। मैं पहली बार अपनी चित्रों की प्रदर्शनी के लिए दिल्ली गई और वहाँ मुझे प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी से मिलने का मौका मिला। वह दिन मेरा स्वर्णिम दिन था। आज मुझे देश विदेश में प्रदर्शनी लगाने के लिए बुलाया जाता है, साथ ही पेंटिंग वर्कशॉप के लिए बुलाया जाता है। ज़िंदगी बदल गई है। इन दिनों मैं भोपाल के बाणगंगा इलाके में रहती हूँ। अब मेरा अपना परिवार है। मैंने अपने पति जौहर सिंह को भी काम सिखाया। अब तो वह नहीं है, पर मेरी बड़ी बेटी शांताबाई, छोटा बेटा अनिल बारिया और बहू सविता ने भील चित्रकारी मुझसे सीखी और वह अच्छा काम कर रहे हैं। मैं अपने गांव बारिश के दिनों में जाती हूँ, वहाँ खेती का काम करती हूँ। मुझे वहाँ की मिट्टी की खुशबू ताज़गी से भर देती है। अंगीठी पर मक्के की रोटी और लाल मिर्च लहसुन की चटनी बनाना बहुत अच्छा लगता है। कभी कभी भीलनी गीत आंगनिए न रहिए न बापा बुलावे गुनगुनाती हूँ तो पिता की याद आ जाती है और मैं भावुक हो जाती हूँ। साथियों, आज की इस शख्सियत एपिसोड में आपने देखा कि विपरीत परिस्थितियों में भी एक कलाकार ने हिम्मत नहीं हारी और उसकी कला की कदर की गई, उसके हुनर को पहचान मिली, उसको आसमान मिला खुला अपनी अभिव्यक्ति को अभिव्यक्त करने के लिए। इस कहानी से हमें ये प्रेरणा मिलती है कि साथियों, कितनी भी विपरीत परिस्थितियां हों, अगर आपके अंदर कोई ना कोई ऐसी छुपी प्रतिभा है और आपको सही दिशा और आपकी लगन अपनी कला, अपने हुनर से प्यार है तो उसे एक दिन पहचान अवश्य मिलेगी, जिस तरह भूरी बाई को मिली। मुझे आशा नहीं, विश्वास है आपके अंदर भी कोई ना कोई कला और प्रतिभा होगी जिसे आप निखारने की कोशिश करेंगी। आपको ये कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। इस कहानी को सुनाने का बस यही मकसद था कि आप पॉजिटिव रहें और अपनी कला को तराशते रहें। धन्यवाद।